Hello friends, welcome to tricky tricks. I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम अनुच्छेद 32 के अंतर्गत आने वाली पांच प्रकार की WRITS को कवर करने वाले हैं। हमें अक्सर ये तो याद रहता है कि अनुच्छेद 32 में सुप्रीम कोर्ट व हाई कोर्ट को पांच प्रकार की रिट निकालने की शक्ति दी गई, लेकिन हम कई बार उनके नाम भूल जाते हैं कि वे WRITS कौन-कौन सी हैं, और अगर हम उनके नामों को याद भी कर लें तो हम ये भूल जाते हैं कि इन WRITS के अंदर क्या-क्या है, यानी कि ये रिट कब लागू की जाती हैं सुप्रीम कोर्ट व हाई कोर्ट के द्वारा। तो आज मैं आपको WRITS इतने सिंपल तरीके से याद करवाऊंगी कि इसके बाद कभी आप नहीं भूलोगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जिसका विवरण अनुच्छेद 32 के अंतर्गत है, वास्तव में इसे स्वयं में कोई अधिकार न मानकर अन्य मौलिक अधिकारों का रक्षक माना जाता है। इसी वजह से अनुच्छेद 32 को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने samvidhan ki aatma कहा है। जब किसी व्यक्ति को ऐसा लगता है कि उसके अधिकारों का, उसके मौलिक अधिकारों का हनन किया जा रहा है, तब वह इस अधिकार के तहत न्यायालय की शरण में जा सकता है। अर्थात मौलिक अधिकारों को लागू कराने के लिए सुप्रीम कोर्ट को अनुच्छेद 32 तथा हाई कोर्ट को अनुच्छेद 226 के तहत पांच प्रकार की WRITS निकालने की शक्ति प्रदान की गई है। यह शक्ति ब्रिटेन के संविधान से ली गई है। अर्थात सुप्रीम कोर्ट व हाई कोर्ट को पांच प्रकार की रिट जारी करने की शक्ति ब्रिटेन के संविधान से ली गई है। तो देख लेते हैं वो कौन-कौन सी WRITS हैं। तो पहली है bandiprityakshikaran, दूसरी utpreshan, तीसरी paramaadesh, चौथी है pratishedh lekh और adhikar pricha lekh। तो चलिए अब देख लेते हैं कि सुप्रीम कोर्ट व हाई कोर्ट के द्वारा ये WRITS कब जारी की जाती हैं। पहली है bandiprityakshikaran। तो इस रिट के तहत किसी भी बंदी को मजिस्ट्रेट के सामने 24 घंटों के अंदर पेश किया जाता है, जिसके बाद मजिस्ट्रेट उस व्यक्ति को बंदी बनाए जाने के कारणों पर विचार विमर्श करते हैं। यदि मजिस्ट्रेट व न्यायालय को ऐसा लगता है कि इस व्यक्ति को अवैध रूप से बंदी बनाया गया है तो वो इसे छोड़ भी सकते हैं। अब इसको याद कैसे करेंगे? bandiprityakshikaran, इसके नाम से ही आपको समझ में आ जाएगा कि बंदी को प्रत्यक्ष करना है उसके कारणों पर विचार करने के लिए। अगर उसको अवैध रूप से बंदी बनाया गया होगा तो उसे छोड़ दिया जाएगा, नहीं तो उस पर कार्यवाही की जाएगी। दूसरी रिट है utpreshan। ये कब जारी होती है? सुप्रीम कोर्ट व हाई कोर्ट अपने अधीनस्थ या निम्न न्यायालयों को ये आदेश देते हैं कि आपके पास जो भी पेंडिंग मुकदमा है उसे वरिष्ठ न्यायालय में भेज दिया जाए। वरिष्ठ यानी कि इनसे ऊपर वाले न्यायालय, ठीक है। तो इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं, ऊ से ऊपर, पासे पेंडिंग और प्रेषण यानी कि भेजना, यानी कि पेंडिंग मुकदमों को ऊपर भेजना है, ठीक है। अर्थात सुप्रीम कोर्ट व हाई कोर्ट utpreshan writ के तहत अधीनस्थ या निम्न न्यायालय को ये आदेश देते हैं कि अपने पास पेंडिंग मुकदमों को वरिष्ठ न्यायालय यानी कि ऊपर भेज दिया जाए। तो I hope आपको समझ आ गई होगी।
तो अब हम तीसरी देखते हैं कि है paramaadesh। ये कोई अधिकारी है जो किसी पद पर कार्य कर रहा है, अर्थात ये पदाधिकारी हो गया। तो ये writ कब जारी होती है? जब कोई पदाधिकारी अपने सार्वजनिक कर्तव्यों का पालन ठीक से नहीं करता है, तब सुप्रीम कोर्ट paramaadesh जारी कर इस पदाधिकारी को यह आदेश देती है कि तुम अपने सार्वजनिक कर्तव्यों का पालन करो, अन्यथा तुमको सजा मिलेगी। यानी कि एक paramaadesh है, यही सबसे बड़ा आदेश है। अब तो आपको सार्वजनिक कर्तव्यों का पालन करना ही पड़ेगा, अन्यथा आप सजा के पात्र होंगे। फिर आती है हमारी pratishedh lekh। प्रतिषेध, निषेध आप लोगों ने सुना ही होगा। निषेध मतलब नहीं, ऐसे ही प्रतिषेध होता है सेम, ठीक है। तो इसमें किसी चीज़ को मना किया जाता है। अब हम देख लेते हैं ये writ कब जारी होती है। सुप्रीम कोर्ट व हाई कोर्ट अपनी निचली अदालतों को pratishedh lekh जारी कर ये आदेश देती हैं कि कोई भी पर्टिकुलर मामला है इस पर आप कार्रवाई ना करें क्योंकि ये आपके अधिकार क्षेत्र से बाहर है। अर्थात मना किया जाता है कि आप इस पर्टिकुलर मामले पर या इस मामले पर कार्रवाई मत करिए क्योंकि आपके अधिकार क्षेत्र का है ही नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर मना किया जाता है, सिंपली कहा जाता है कि भाई मत करो। adhikar pricha lekh, ये कोई व्यक्ति है किसी पद पर कार्य कर रहा है। जब कोई व्यक्ति किसी ऐसे पद पर कार्य करता है जिस पर उसको कार्य करने का कोई कानूनी अधिकार नहीं है, तब न्यायालय इस व्यक्ति से पूछता है कि भाई तुम किस अधिकार से इस पद पर कार्य कर रहे हो। हम्म, यहाँ पर अधिकार पूछा जाता है, ठीक है, अधिकार पूछा जाता है। और जब तक संतोषजनक उत्तर नहीं मिल जाता न्यायालय को, तब तक वह इस पद पर कार्य नहीं कर सकता। अब एक बार हम इसको रिवाइज कर लेते हैं शॉर्टकट में। तो चलिए, bandiprityakshikaran यानी कि बंदी को प्रत्यक्ष करना होता है 24 घंटों के अंदर मजिस्ट्रेट के समक्ष बंदी बनाए जाने वाले कारणों पर विचार करने के लिए। utpreshan, ऊ से ऊपर, पा से पेंडिंग मुकदमों को, प्रेषण मतलब भेज दिया जाए। हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट अपने निच-, निचले न्यायालयों को ये आदेश देता है इसके तहत कि आपके पास जो भी पेंडिंग मुकदमे हो उसको ऊपर भेज दिया जाए, ठीक है, ऊपर भेज दिया जाए। फिर आता है paramaadesh। भाई इससे बड़ा तो कोई आदेश ही नहीं है। अब ये paramaadesh है आपके पास, अगर आपने सार्वजनिक कर्तव्यों का पालन नहीं किया तो इसके बाद आप सजा के पात्र होंगे। हाँ, pratishedh lekh, यहाँ पर मना किया जाता है कि भाई आप इस पर्टिकुलर मामले पर कार्यवाही मत करिए, ये आपके अधिकार क्षेत्र का है ही नहीं। फिर आता है adhikar pricha lekh। यहाँ अधिकार पूछा जाता है कि आप किस अधिकार से इस पद पर कार्य कर रहे हैं। I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.